नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। अब एक सपना हकीकत बनने जा रहा है। चीन धरती और चाँद के बीच एक बहुत ही खास नेटवर्क बना रहा है। सोचिए, आप चाँद पर रहने वाले लोगों से सीधे बात कर पाएँगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे आप अपने दोस्त से फोन पर बात करते हैं। ये कोई science fiction नहीं है, बल्कि हकीकत बनने वाली है और इसमें चीन सबसे आगे है। आइए इस अद्भुत प्रोजेक्ट के बारे में गहराई से जानते हैं। चीन के साइंटिस्ट्स ने धरती और चाँद के बीच एक नेटवर्क बनाने की योजना बनाई है, जिससे स्पेस में जाना और भी आसान हो जाएगा। चीन स्पेस में एक खास रास्ता बनाना चाहता है। इस रास्ते में पृथ्वी और चंद्रमा के बीच 30 खास उड़ने वाली मशीनें होंगी, जिन्हें satellites कहते हैं। चंद्रमा पर भी तीन खास जगहें होंगी जो इन satellites को काम करने में मदद करेंगी। ये सब मिलकर दुनिया भर के लोगों को बहुत जल्दी बात करने, स्पेस में रास्ता खोजने और स्पेस में होने वाली चीजें देखने में मदद करेंगे। इस स्पेस हाईवे को बनाने के प्रोजेक्ट में तीन स्टेप्स है। पहले स्टेप में वे कुछ satellites को चंद्रमा के चारों ओर एक खास अंडाकार या ओवल आकार में घुमाएँगे। फिर वे चंद्रमा पर satellites से बात करने के लिए एक खास जगह बनाएँगे। इस फेज में दो satellites और एक ल्यूनर कंट्रोल स्टेशन होंगे, जिसकी मदद से 10 लोग आपस में बात कर सकते हैं। अगले फेज में उनके पास स्पेस में 10 satellites होगी जो पृथ्वी और चंद्रमा के चारों ओर चक्कर लगाएँगी। ये satellites एक दूसरे से बहुत तेजी से बात करने में मदद करेंगे। वे चंद्रमा पर एक नया स्पेस स्टेशन भी बनाएँगे। इससे पृथ्वी और चंद्रमा के बीच बहुत सारी जानकारी भेजना आसान हो जाएगा और हमें यह जानने में भी मदद मिलेगी कि स्पेस में चीजें कहाँ हैं। इस फेज में डेटा की स्पीड 5 गीगाबाइट प्रति सेकंड तक बढ़ जाएगी और navigation की एक्यूरेसी 100 मीटर तक बढ़ जाएगी। योजना के आखिरी फेज में satellites की संख्या बढ़ा दी जाएगी। कुल 30 satellites होगी और चंद्रमा पर एक तीसरा स्टेशन होगा। इस फेज का लक्ष्य डेटा की स्पीड को 10 गीगाबाइट प्रति सेकंड तक बढ़ाना और चंद्रमा पर navigation एक्यूरेसी की सटीकता को 10 मीटर तक बढ़ाना है। मिशन ऑब्जेक्टिव्स। इस superhighway को बनाने का लक्ष्य चाँद पर मौजूद 20 या उससे ज्यादा astronauts को एक ही समय पर धरती पर रहने वाले लोगों से आवाज, तस्वीर या वीडियो के जरिए बात करने की सुविधा देना है। इससे astronauts और धरती पर बैठे कंट्रोल रूम के बीच अच्छे से काम हो सकेगा। यह superhighway धरती और चाँद के बीच communication को बहुत तेज कर देगा। इस प्रोजेक्ट से धरती और चाँद के बीच की जगह में एक मीटर जितनी छोटी चीजों को भी देखा जा सकेगा। यह हाईवे सही जगह का पता लगाने, रास्ता दिखाने और सही समय बताने में मदद करेगा। सही रास्ता बताने से चाँद पर सुरक्षित और सही तरीके से उतरने में मदद मिलेगी। आगे चलकर चाँद पर चलने वाले रोबोट और दूसरे वाहन इस नेटवर्क की मदद से खुद ही रास्ता खोज सकेंगे, जिससे काम आसान और सुरक्षित हो जाएगा। स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस।
चीन के इस प्रोजेक्ट में की गई इन्वेस्टमेंट स्पेस एक्सप्लोरेशन में बढ़ते हुए कंपटीशन को दिखाता है। चंद्रमा के पास एक मजबूत कंट्रोल सेंटर बनाकर चीन भविष्य के ल्यूनर और डीप space missions में एक बहुत खास भूमिका निभा सकता है। यह इंफ्रास्ट्रक्चर, साइंटिफिक रिसर्च और रिसोर्स एक्सप्लोरेशन के लिए बहुत आवश्यक होगा। चैलेंजेस। यह परियोजना भले ही बहुत आशाजनक लग रही हो, लेकिन इसमें टेक्निकल चैलेंजेस भी हैं। तीस satellites का नेटवर्क बनाना और चंद्रमा पर ग्राउंड स्टेशन स्थापित करने के लिए इंजीनियरिंग एक्सपर्टीज और फाइनेंशियल रिसोर्सेज की आवश्यकता होगी। यदि यह प्रोजेक्ट सफल रहा तो यह चंद्रमा की खोज और स्पेस में इंसानों की उपस्थिति के एक नए युग का मार्ग बनाने में मदद करेगा। हाल के वर्षों में कई देशों ने स्पेस एक्सप्लोरेशन की शुरुआत करते हुए कई space projects शुरू किए हैं। इस तेजी से एनवायरनमेंट पर संभावित प्रभावों की भी चिंताएं पैदा होती हैं। तो आइए इन मिशनों के एनवायरमेंटल इम्पैक्ट की जांच करें। बढ़ती संख्या में satellites और अंतरिक्ष मलबे एनवायरनमेंट के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। टकराव से अधिक मलबा पैदा हो सकता है, जिससे केसलर सिंड्रोम नामक एक प्रभाव हो सकता है जो हमारी धरती के नज़दीक जगह को बेकार कर सकता है। रॉकेट लॉन्च करने और स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण के लिए पर्याप्त एनर्जी और रिसोर्सेज की आवश्यकता होती है, जो ग्रीन हाउस गैस पैदा करता है। रॉकेट लॉन्च कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य हानिकारक सब्सटेंस एटमॉस्फेयर में छोड़ते हैं। अफसोस की बात है कि चीन की अर्थ moon superhighway project की कोई टाइमलाइन या बजट के बारे में अभी तक कुछ भी नहीं बताया गया है। इस तरह की बड़ी और जटिल इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट्स का भविष्य अक्सर कई कारकों जैसे तकनीकी चुनौतियों, फाइनेंशियल रिसोर्सेस, इंटरनेशनल कोऑपरेशन और सरकार की प्रायोरिटीज पर डिपेंड होता है। हमें उम्मीद है कि चीन स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए इस महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे को बनाने में सफल होगा और इससे मानवता को भी बहुत लाभ होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक बटन दबाएं और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।